review करेंगे black Adam film. तो भैया मैंने रॉक भैया की ब्लैक एडम देखी और दो घंटे की ये Film पूरी तरह एंटरटेनिंग है। Film में अच्छे और अच्छे की लड़ाई के साथ साथ अच्छे और बुरे के बीच भी लड़ाई दिखाई गई है। अब क्योंकि ये सुपर हीरो मूवी है तो आपको सभी फाइट सीन सुपर पावर वाले मिलेंगे और देखकर मजे आएंगे। Film में आम इंसानों को सिर्फ एक एलिमेंट की तरह यूज किया गया है और Film का पूरा फोकस सुपर हीरोज के ऊपर है, खासतौर से ब्लैक एडम पर। शुरू के 20 मिनट छोड़ के अगर बात करी जाए तो पूरी Film में back to back action scenes आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें इमोशनल एलिमेंट डालने की कोशिश की गई है पर वो इमोशनल नहीं कर पाते और कॉमेडी के लिए इसमें कुछ कॉमिक पंचेस भी हैं जो ठीक ठाक है। Film में मौजूद सभी सुपर हीरो और उनकी पावर्स आपको पसंद आएगी। इसका म्यूजिक और विजुअल इफेक्ट्स बहुत बढ़िया है और देखने में अच्छे लगते हैं। और Film के लास्ट में superman का एक छोटा सा सीन है जिसे देखकर ये आइडिया लग जाता है कि फ्यूचर में हमें superman और ब्लैक एडम के बीच फाइट सीन देखने को मिलने वाली है। अब इस बात को लेकर कंफ्यूज मत होना कि ब्लैक एडम गुड है या बैड, तो वो है तो गुड पर थोड़ा अड़ियल है, तो उसकी ना सिर्फ superman बल्कि और भी सुपर हीरोज के साथ फाइट देखने में मजा आएगा। लेकिन फिलहाल ऑफिशियल अपडेट यही है कि ब्लैक एडम और superman के बीच सिर्फ एक नहीं बल्कि एक लंबी लड़ाई चलने वाली है जिसे टुकड़ों में दिखाया जाएगा। फिलहाल अगर ब्लैक एडम की बात करें तो ये Film 3.5 स्टार के लिए परफेक्ट है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड डे।